दतिया में राजगण किले के नीचे के हिस्से वाली 400 साल पूरानी दिवार ढहने से आधा दर्जन से जादा लोगों की मौत हो गई मृतिकों में एक ही परिवार के 5 सदस्ते सामिल हैं बाकी दो लोग परिवार के मुख्या की बेहन और बेहन होई हैं मलवे में 9 लोग दबे थे पड़ोसियों ने 2 को सुरक्षित निकाल ले हैं प्रत्यक्ष दर्शियों के मुताबिक सुबह करीब 3.30 बजे 30 आवाज आई लोग बाहर निकले तो देखा कि किले की दिवार गिर गई है मलवे में दबे दो लोगों को ततकाल बाहर निकाल कर हॉस्पिटल भेजा गया और उसकी ने पूलिस को सूचना दी जिस पर करीब 5.30 बजे कलेक्टर संदीप मकीन, S.P. विरेंदर कुमार मिश्रा, कोतवाली टी आई धिरेंदर मिश्रा और SDRF की टीम मौगे पर पहुँ हाथसे के करीब 9 गंटे और करीब 7 गंटे चले रेस्क्यू ऑपरेशन में मलवे से 700 निकाले गए। कलेक्टर संदीप मकीन ने घटना पर दुख जताते हुए बताया कि मुखे मतरी डॉक्टर मोहन यादों ने मृत्को की परीजन को 4-4 लाक रुपे आर्थिक सहायता देन की घोषड़की है।